लोग आज हम आपको प्याज के बारे में बताएंगे हमने एक पहले भी वीडियो डाली थी उसमें प्याज के बारे में बताया था कि अधी कोई जहरिला जन्तू जैसे भिरन रतताई या मदमक्खी काट जाए तो उसके लिए प्याज लगाएं और आपको पेडा भी नहीं होगी सोजन भी नहीं होगी और आपको लाब होएगा आज हम आपको प्याज के और गुनों के बारे में बताते हैं प्याज मेगा नाशक है प्याज रक्त पित नाशक है प्याज वोमन नाशक है प्याज के बीज दान्तों के क्रीमी नाशक है अगर दिल की धड़कन तेज हो जाती है तो प्याज का रस सेवन कराएं दिल की धड़कन सामान्य हो जाएगी प्याज कफ में और कुकर खांसी में भी लावदायक है प्याज द्वित्य स्रेणी में रुक्ष है खटिड कारों को बंद करती है मुक्ष द्रुगंद आने के लिए प्याज को कुछ हिंदू लोग पसंद नहीं करते नाक से रक्त गिलता हो तो प्याज की कुछ बुंदें टपकाने से लाव होता है प्याज को अलसी के साथ पीस कर बादने से फोड़ा पक कर फूट जाता है कान की मैल साफ करने के लिए प्याज को तेल में फूंक कर कान में टपकाने से बहरपन मिटता है और मैल साफ होती है हैजे की प्यास में कच्चे प्याज का रस देने से बार-बार प्यास लगनी बंद होकर आराम मिलता है कीडम कोड़े मच्छर भगाने के लिए प्याज को काट कर पास रखें तो कीडम कोड़े नहीं आते हैं और अगर आप सफेद प्याज एक सफेद प्याज घर में रखें तो सांप जहरिली चीज़ें आने से डर नहीं लगता उनका भय नहीं होता और वो सफेद प्याज से दूर रहते हैं हमने आपको प्याज के गुन बताए हैं आपको अच्छे लगे होंगे आशा करती हूँ कि आप इनका लाव उठाएंगे अगली वीडियो में फिर हम आपको बताएंगे प्याज के बारे में और अच्छी से अच्छी वीडियो लेकर आएंगे ताकि आप लाब उठा सकें यह आपको कैसी लगी आप हमें जरूर बताएं धन्यवाद